जोड़ें। तो प्रश्न एक क एक पूर्णांक तीन बटा सात जोड़ दो पूर्णांक दो बटा सात, एक पूर्णांक तीन बटा सात जोड़ दो पूर्णांक दो बटा सात। तो पहले पूर्णांक तोड़ लेंगे तो सात गुना एक सात, देखिए ये दोनों गुना होता है तो सात गुना एक सात, तीन को जोड़ेंगे तो सात तीन दस, तो ये हो जाएगा दस बटा सात को यहाँ पे लिख देंगे जोड़। अब इसमें सात दूना चौदह, सात को दो से गुना करेंगे तो सात दूना चौदह, दो को जोड़ेंगे तो सोलह, चौदह दो सोलह, सात को यहाँ पे लिख देंगे। ठीक है, तो दस बटा सात जोड़, तो दस बटा सात जोड़ सोलह बटा सात हो गया। तो सात सात का लघुत्तम क्या हो जाएगा सात। देखिए सात सात का लघुत्तम सात, तो जो अंश में है उसको लिख देंगे। जब देखिए यहाँ भी हर में दोनों सात है तो लघुत्तम भी सात ही होगा, तो बस अंश में जो है उसको बस लिख देना है। जब भी हर एक जैसा हो, हर बराबर हो, तो अंश है उसको बस लिख देना है। देखिए दस जोड़ सोलह तो कितना हो गया, सोलह दस छब्बीस बटा सात। तो छब्बीस को सात से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, सत सात या इक्कीस, तो इक्कीस पाँच छब्बीस होता है, तो पाँच यहाँ पे लिखेंगे और सात को यहाँ पे, यानी भागफल तीन यहाँ पे, शेष यहाँ पे पाँच। देखिए छब्बीस में से इक्कीस गया तो पाँच, और भाजक सात को यहाँ पे लिख देंगे तो तीन पूर्णांक पाँच बटा सात होगा इसका उत्तर। ख चार पूर्णांक एक बटा आठ जोड़ दो पूर्णांक पाँच बटा आठ, तो ये दोनों को गुना करेंगे, आठ चौक बत्तीस, एक को जोड़ेंगे तो तैंतीस, तो तैंतीस बटा आठ जोड़ आठ को यहाँ पे लिख देंगे। अब यहाँ पे आठ दूनी सोलह, सोलह पाँच इक्कीस बटा आठ, आठ को यहाँ पे लिख देंगे तो आठ दूनी सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, इक्कीस बटा आठ, तो आठ आठ का लघुत्तम आठ हो जाएगा, तो तैंतीस जोड़ इक्कीस लिख देंगे तो कितना आ गया देखिए, तीन एक चार, तीन दो पाँच, तो चौवन बटा आठ। तो चौवन को आठ से भाग देंगे तो आठ छः अड़तालीस, आठ सत्ते छप्पन, छः बार में लगेगा आठ छः अड़तालीस, तो छः आएगा भागफल। तो चौवन में से अड़तालीस को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, तो छः बटा आठ, तो छः पूर्णांक छः बटा आठ, छः हो गया भागफल, छः हो गया शेषफल। देखिए आठ छः अड़तालीस, चौवन में से अड़तालीस गया तो छः, तो शेष हो गया छः, और यहाँ पे भाजक, तो देखिए छः बटा आठ में कट रहा है दो से, दो तिया छः, दो चौक आठ, यानी इसका उत्तर हो गया छः पूर्णांक तीन बटा चार, क्योंकि छः बटा छः और आठ दो से कट रहा था, दो तिया छः, दो चौक आठ, यानी छः पूर्णांक तीन बटा चार इसका उत्तर हो गया। तो यहाँ पे भी आप काट सकते हैं, देखिए दो से कट रहा है, सत्ताईस दूना चौवन और दो चौके आठ, ठीक है। तो यहाँ पे भी काट सकते हैं या यहाँ पे भी। तो ख का उत्तर कितना हो गया, छः पूर्णांक तीन बटा चार। तो हमेशा याद रखना है कि एक ही अंक से दोनों को काटना है, ठीक है। यहाँ पे काटे या यहाँ पे काट दिए, तो कहीं पे काटे दोनों सही होगा। ग, ग में है एक पूर्णांक एक बटा पाँच जोड़ दो पूर्णांक दो बटा पाँच, तो पाँच गुना एक पाँच, पाँच एक छः, यानी छः बटा पाँच हो गया, जोड़ यहाँ पे पाँच दूना दस, दस दो बारह, बारह बटा पाँच हो गया। तो पाँच पाँच का लघुत्तम पाँच, तो यहाँ पे छः जोड़ बारह लिख देंगे। तो देखिए बारह छः अठारह, कितना हो गया, बारह छः अठारह बटा पाँच। तो अठारह को पाँच से भाग देंगे तो पाँच दिया पंद्रह, अठारह में से पंद्रह घटाएंगे तो तीन, तो तीन हो गया भागफल, तीन हो गया शेषफल और पाँच भाजक, ये पाँच को यहाँ पे लिख देंगे, यानी तीन पूर्णांक तीन बटा पाँच इसका उत्तर होगा। घ चार पूर्णांक दो बटा नौ जोड़ दो पूर्णांक पाँच बटा नौ, चार पूर्णांक दो बटा नौ जोड़ दो पूर्णांक पाँच बटा नौ, तो नौ चौक कितना होगा छत्तीस, छत्तीस दो अड़तीस बटा नौ जोड़ नौ दूना अठारह, अठारह पाँच तेईस बटा नौ, तो नौ नौ का लघुत्तम नौ, तो अड़तीस जोड़ तेईस लिख देंगे, क्योंकि हर देखिए बराबर है नौ नौ यहाँ भी। तो अड़तीस तेईस कितना होगा, आठ तीन ग्यारह, तीन दो पाँच एक छः, तो इकसठ बटा नौ। तो इकसठ को नौ से भाग देंगे तो नौ छक चौवन, तो चौवन सात इकसठ होता है, तो यहाँ पे सात लिखेंगे और यहाँ पे नौ, यानी इकसठ में से चौवन घटाएंगे तो सात आएगा। तो छः हो गया भागफल, सात हो गया शेष और नौ हो गया भाजक। तो छः पूर्णांक सात बटा नौ इसका उत्तर होगा। अड़ा दो पूर्णांक एक बटा छः जोड़ तीन पूर्णांक पाँच बटा छः जोड़ चार पूर्णांक एक बटा छः। तो पहले पूर्णांक तोड़ लेंगे, देखिए छः दूनी बारह, बारह एक तेरह, तेरह बटा छः जोड़ छः तीन अठारह, अठारह पाँच तेईस, तेईस बटा छः जोड़ छः चौक चौबीस, चौबीस एक पच्चीस बटा छः। तो छः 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 का लघुत्तम छः, तो सबको बस लिख देंगे क्योंकि तीनों के नीचे छः है हर में, तो बस अंश को सबको लिख देना है। तेरह जोड़ तेईस जोड़ पच्चीस, तो देखिए तीन तीन छः, छः पाँच ग्यारह, दो दो चार, चार एक पाँच एक छः, इकसठ बटा छः। तो इसका उत्तर आ गया। तो दस छक साठ होता है, तो देखिए दस बार में लग गया, तो इकसठ में से साठ को घटाएंगे तो एक, तो एक यहाँ पे लिखेंगे यानी शेष दस हो गया भागफल, और यहाँ पे छः को यहाँ पे लिख देंगे, यानी दस पूर्णांक एक बटा छः होगा इसका उत्तर। च च में है दो पूर्णांक एक बटा दो जोड़ तीन पूर्णांक एक बटा दो जोड़ चार पूर्णांक एक बटा दो। तो दो दूना चार, चार एक पाँच, पाँच बटा दो, तीन दूना छः, छः एक सात, सात बटा दो जोड़ चार दूना आठ एक नौ, नौ बटा दो, तो दो दो का लघुत्तम दो होगा, दो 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 का लघुत्तम दो, तो बस अंश को लिख देना है यहाँ पे पाँच जोड़ सात जोड़ नौ।
तो इसको जोड़ देंगे, सात पाँच बारह, बारह नौ इक्कीस, यानी इक्कीस बटा दो हो गया। तो दो से भाग देंगे इक्कीस को, तो दस दूना बीस होता है, तो दस लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए इक्कीस में से बीस को घटाएंगे तो एक आ जाएगा, यानी यहाँ पे एक लिखेंगे और दो यहाँ पे, तो दस क्या हो गया भागफल, भागफल को यहाँ पे एक को देखिए यहाँ पे लिखना है, यानी शेषफल को यहाँ पे, और यहाँ पे हो गया भाजक, ठीक है, दो, तो दस पूर्णांक एक बटा दो। तो इसको अगर फिर से हम गुना कर किए तो दस दूना बीस, बीस एक इक्कीस, इक्कीस बटा दो आ गया, यानी दस पूर्णांक एक बटा दो इसका उत्तर होगा।